आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। शमशुद्दीन फखरुद्दीन भाई, इनको रिलीज किया गया। 19 साल के थे, उत्तर प्रदेश के हैं ये, और ये सब्जियाँ बेचते थे दिल्ली में। एक दिन पुलिस ने इनको पकड़ लिया और बोला कि सुनो, तुमने 200 रुपए चुराए हैं ना, आओ चलो jail की रोटी खानी पड़ेगी, jail का पानी पीना पड़ेगा। अब 200 रुपए चुराने के लिए 3 महीने की सजा है। एक साल 12 महीने शमशुद्दीन ने तिहाड़ jail में काटे। क्यों? क्योंकि उसके पास 10,000 की प्रॉपर्टी नहीं थी ताकि वो बेल बॉन्ड भर सके। आपको बेल के लिए एक बॉन्ड भरना पड़ता है जिसमें आपको गारंटी देनी पड़ती है, जिसमें प्रॉपर्टी, पैसे, वो डिसाइड, वो डिपेंड करता है jail पे, समझ रहे हो? 3 महीने के 200 रुपए, सिर्फ 200 रुपए चुराने का आरोप लगा। 3 महीने की जगह 1 साल सजा काटी। क्यों? क्योंकि उसके पास 10,000 रुपए नहीं थे। ये चीज है। ये क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम जो है, ये एक अजीब और गरीब साइकिल है, आपको पता है। It's a strange cycle. जो मोस्ट ऑप्रेस्ड है सोसाइटी में, वो सबसे वल्नरेबल हैं, इन पे चार्जेस लगाए जाते हैं, ढेरों चार्जेस लगाए जाते हैं। पैसा वैसा नहीं रहता इनके पास, कहाँ से आएँगे ये? नालसा है हमारे पास, लेकिन वहाँ पे भी जाने के लिए आपको पैसा होना चाहिए। जेब में पैसा तो पावर, सिंपल रूल है। Minorities, they are over represented in prison population. NCRB के अभी मैं रिकॉर्ड्स आपको दिखाऊँगा हर साल, लेकिन क्या कर सकते हैं? अरे अगर एक रिक्शा पुलर और एक कार डीलर सेम crime, उसके ऊपर सेम चार्जेस लगाए हो, तो क्या एक रिक्शा पुलर जितना समय jail में बिताएगा, क्या कार डीलर भी नहीं बिताएगा? बिल्कुल, कार डीलर जल्दी छूटेगा, पैसा है उसके पास, मनी टॉक्स। जो लोग jail में जिनको सजा होती है उनके ऊपर फाइन इंपोज होता है, लेकिन अगर वो पे नहीं कर पाते, if they can't pay that fine, जब उनका सेंटेंस ओवर हो जाता है तब भी उनको रहना पड़ता है, आपको पता है। जैसे मान लीजिए कि आपके ऊपर फाइन लगा और अगर आपने, अगर आपने वो फाइन नहीं चुका पाए, आपकी सजा पूरी होगी, उसके बाद भी आपको रहना पड़ेगा जब तक कोर्ट ऑर्डर नहीं दे। और अभी तक 2021 से लेकर अभी तक 160 लोग पिछले 5 साल से jail में हैं क्योंकि वो फाइन नहीं दे पाए। 5 गुना ज्यादा उन्होंने अपनी सजा का काट लिया है jail में। और 150 इसमें यूपी में है, बाकी उत्तराखंड, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, 2017 से यूपी जो है सबसे ज्यादा प्रिजनर्स यहीं पे ही है, क्योंकि वो फाइन नहीं दे पाए। तो सिर्फ crime के लिए ही आपको jail में सजा नहीं मिलती है। बात है यहां पे गरीबी। सबसे बड़ी दिक्कत यह है उनके पास पैसा ही नहीं है। चालीस हजार अंडर ट्रायल्स और कॉन्विक्ट्स जिनके ऊपर चोरी के चार्जेस लगे, थेफ्ट चार्जेस लगे हैं, वो बाहर इसलिए नहीं निकल सकते क्योंकि उनके पास पैसा नहीं है। 1800 इकोनॉमिक ऑफेंस जो हैं 2021 में, एक crore, they are involve more than rupees one crore, ठीक है। 1800 इकोनॉमिक ऑफेंस की अगर बात करें तो 6% जिनको अरेस्ट किया गया है उन्हीं में, उन्हीं का एक कॉन्विक्शन है, ठीक है। साढ़े तीन हजार जो पीएमएलए मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस होते हैं, कॉन्विक्शन खाली 23% है। मैं आपको कुछ आंकड़े दिखाता हूं, लेकिन इससे पहले हम आगे बढ़े। NCERT का हमारा शानदार कोर्स चालू है, आ जाओ फटाक से अवेल कर लो। कब आओगे? बहुत ही सस्ते में हमने कोर्स निकाले हैं, इसकी लाइव क्लासेस चालू है और हमारा जो यूट्यूब एसोसिएशन प्रोग्राम है उसके साथ आप जुड़ सकते हैं। हमारे Insta page StudyGlows hiring at the rate of Gmail dot com और लिंक्डइन पेज जो है हमारा, आप तीनों जगह और मेरी पर्सनल प्रोफाइल पे भी तीनों जगह आप अपने चैनल का नाम सब्सक्राइबर भेज सकते हैं। हम आपको कॉन्टैक्ट करेंगे। देखिए हो सकता है थोड़ा टाइम लग जाए, सात दिन लग जाए, दो हफ्ते भी लग सकते हैं, लेकिन हम कॉन्टैक्ट जरूर करेंगे, ये वादा है हमारा। ये आप देख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए चौवन परसेंट लोग jail में हैं, उन्होंने अपना पूरा टर्म कर लिया है, मतलब जो सजा थी वो पूरी कर ली है, इसके बावजूद आधे से ज्यादा लोग jail में हैं। अब देखिए 2021 की अगर बात करें तो 1410, ठीक है, इतने लोग इन्होंने ये फाइन नहीं दे पाए हैं, समझ रहे हो। और ये देखिए 2013 में 3000 थे, ये तो कहिए 2021 में इतना कम रह गया है। अजीब गरीब चीज है। अब प्रॉब्लम ये भी है ना कि एजुकेशन लेवल, एजुकेशन लेवल भी डिसाइड करता है कि कौन jail में रहेगा। अगर आप अच्छे खासे अवेयर हो तब तो आप कानून समझ के निकल जाओगे, लेकिन जिनके पास एजुकेशन नहीं है उनकी कोई वैल्यू नहीं है। Those with no education या जो क्लास टेन से पहले ही ड्रॉप आउट हो गए, 68% कॉन्विक्ट वो हैं जिनके पास कोई एजुकेशन ही नहीं है, ठीक है। और अगर ग्रेजुएट्स और पोस्ट ग्रेजुएट्स की बात करें तो 9% है। यानी कि कुल मिला के बात यह है कि अगर आप पढ़े लिखे हैं तो आप jail से बच सकते हैं। यस, ये चीज है। अब two sixtieth law commission report 2017 की कहती है कि जो पावरफुल, रिच और इन्फ्लुएंशियल है इनको बेल मिल जाती है आसानी से। Majority of under trials they are illiterate या सेमी लिटरेट है, मतलब बहुत ज्यादा पढ़े लिखे नहीं है। और लिटरेसी एक बहुत बड़ा टूल है। अगर आप लिटरेट हो तो you have the power, अगर आप पढ़े लिखे हो तो आपके पास पावर है। अब आप देख सकते हैं ये आपके सामने पूरा कच्चा चिट्ठा पिछले 17 साल में आप देख सकते हैं कि जो नंबर ऑफ लिटरेट और सेमी लिटरेट है हालांकि ये साढ़े छह परसेंट पे अभी आके खड़ा हुआ है, है ना। अब आप देखिए ये 2021 तक दो लाख छिहत्तर हजार कैदी ऐसे हैं जो क्लास दसवीं भी पूरी नहीं कर पाए। दो, और देखिए अब ये जो ग्रेजुएशन वाले हैं ये कितने कम हैं, एकदम नाम मात्र के। और ये देखिए लगातार ये इंक्रीज हो रहा है, ये आंकड़ा जो है ये आप अभी देखिए, अगर आप 2007 में एक लाख छियानवे हजार था और 2021 में दो लाख छिहत्तर हजार है, ठीक है। तो ये चीज है, क्योंकि आप देखिए सिंपल सी बात है, अगर आप पढ़े लिखे हैं तो बहुत बढ़िया है, you have a very strong environment of public legal discussion, simple सी बात है ना। You have the knowledge of law, you, you will have the knowledge of constitution, and you will find the loopholes in the legal system, and not loopholes, मतलब you will, you will have the right, मतलब आपको पता है ना कि अगर आपको कोई jail में डाल रहा है क्या करना है। भाई मैं यहाँ पे आपको पढ़ा रहा हूँ और पुलिस आपको ऐसे jail में डाल नहीं सकती, पुलिस आपके साथ कुछ नहीं कर सकती, लेकिन एक रिक्शे वाले को कौन बताएगा ये, उसको थोड़ी ना कुछ पता है। तो राइट्स बहुत ज्यादा जरूरी है, समझे। माइनॉरिटी रिपोर्ट की बात करते हैं, मुस्लिम, सिख्स, क्रिश्चियंस की बात करें तो इनका जो नंबर है वो हायर है, जितनी पॉपुलेशन है उससे ज्यादा तो हायर है। हिंदू प्रिजनर शेयर का आप देखिए, इसमें हम ये इसलिए नहीं कह सकते कि देखिए भाई आप crime करोगे तो जाओगे ही जाओगे, ऐसा थोड़ी ना है। तो ये चीज है। 2017 की स्टडी जो एनसीआरबी प्रिजन डेटा उन्नीस सौ अट्ठानवे से लेकर 2014, उन्होंने ये फाउंड किया कि जो रिलीजियस माइनॉरिटी ग्रुप है किसी भी स्टेट में वो ओवर रिप्रेजेंटेड है, वो ज्यादा है प्रिजन में। जैसे मेघालय, नागालैंड और मिजोरम की बात करें तो वहां पे जो शेयर ऑफ हिंदू प्रिजनर्स है वो ज्यादा है, जिनकी वहां पे उतनी पॉपुलेशन है, ठीक है। और यूपी में सबसे ज्यादा हाईएस्ट 30% जो मुस्लिम्स है वो प्रिजन्स में है। और मुस्लिम स्टेट में पॉपुलेशन कितनी है, 19%, यानी कि यूपी में 19% मुस्लिम टोटल है, लेकिन जो प्रिजनर्स हैं, जो कैदी हैं, वो 30% है। भारत में जो मुस्लिम प्रिजनर्स हैं वो 18% है और हिंदू जो है वो 69% है। याद रखिएगा, ये आप देख ही सकते हो, 2021 में अगर हम बात करते हैं 75% कॉन्विक्ट्स हैं, ठीक है, फिर मुस्लिम्स आते हैं 16% और बाकी फिर सब आते हैं। अंडर ट्रायल्स में भी हिंदू ज्यादा है, 73% है, 19% है। डिटेनीज में भी 61% है और 30% मुस्लिम्स है। लेकिन एक चीज आप समझिए, यहां पे पॉपुलेशन के हिसाब से बताया गया है। लास्ट सेंसस की अगर बात करें तो शेयर ऑफ मुस्लिम पॉपुलेशन जो था वो 14% था और हिंदू पॉपुलेशन का 80% है। अब आप उस 14% हिंदू पॉपुलेशन का शेयर है भारत में, अब आप उस हिसाब से कंपेयर करो, और हिंदुओं का 80% है उस हिसाब से कंपेयर करो। कंपैरिजन में जो मुस्लिम प्रिजनर्स है वो ज्यादा हैं और जो हिंदू प्रिजनर्स हैं वो कम है। अब जो मुस्लिम्स इन महाराष्ट्र प्रिजन्स पे एक स्टडी की गई थी उसमें यह बताया गया कि जो 41% मुस्लिम्स जो jail में हैं उनका एक ही अर्निंग मेंबर है और 25% के पास तो कोई लॉयर ही नहीं है जो बेल जिनको चाहिए। 52% उनकी अपील्स जो है वो रिजेक्ट की जाती है और 48% के को तो कुछ पता ही नहीं कि बेल वेल भी होती है कि नहीं होती है।
कॉन्विक्ट और अंडर ट्रायल का रेशियो जो है वो आइडिया हमको देता है कि कितनी जल्दी जो प्रोसेस है वो मूव करता है। सिंपल सी बात है, अगर ये कॉन्विक्ट है, ये अंडर ट्रायल है, ठीक है, और इज इक्वल टू रिजल्ट आएगा। अब अगर मान लीजिए कि कॉन्विक्ट ज्यादा है, ठीक है, मतलब अंडर ट्रायल का मतलब ये है कि आपका मुकदमा चल रहा है, आपके ऊपर कोई इल्जाम लगा है, आपको जेल में डाल दिया, आपको मुकदमा चल रहा है। कॉन्विक्ट मतलब जब वो प्रूफ हो जाए, तो जाहिर सी बात है अगर प्रूफ हो गया तो आपकी सजा, आपको सजा मिलेगी, और अगर प्रूफ नहीं हुआ तो आपको छोड़ दिया जाएगा। मेन प्रॉब्लम अंडर ट्रायल्स की है, ज्यादातर आपको भारत में यही मिलेंगे, मतलब भारत की जेलों में वो अपने केस का इंतजार करके कब मेरे केस की सुनवाई होगी, क्योंकि भारत में बहुत सारे केसेस हैं भाई, क्लॉग्ड हैं, करोड़ों केसेस हैं जो पेंडिंग है इस समय। अगर मान लीजिए गैप कॉन्विक्ट्स और अंडर ट्रायल्स में काफी बड़ा होगा तो हम ये अज्यूम कर सकते हैं कि ज्यादातर जो लोग हैं वो अपना अपना का वेट कर रहे हैं कि हमारा ट्रायल, हमारी सुनवाई कब शुरू होगी। याद रखिएगा कि हर तीसरा केस अंडर ट्रायल है, मतलब जो कॉन्विक्ट है, ठीक है, एक कॉन्विक्ट पे वन इज टू थ्री का रेशियो है, एक कॉन्विक्ट पे तीन अंडर ट्रायल्स है, और ये रेशियो जो है वो हिंदूज और सिख्स के लिए सेम है, लेकिन क्रिश्चियंस के लिए कम है, हर एक पे ढाई अंडर ट्रायल्स है, मुस्लिम्स के लिए सबसे ज्यादा है। ओके, तो यहां पे एक, चलिए अच्छा ठीक है, कोई बात नहीं, है ना। तो ये चीज है। डोमिनेंट कास्ट की बात करें, कास्ट सिस्टम पे आ जाते हैं तो they have 26% of under trial. Caste census कभी भी रेटिफाई किया ही नहीं, तो हमको ऑफिशियल नंबर्स कभी भी पता नहीं चलेंगे, लेकिन 74% ऑफ अंडर ट्रायल्स हैं वो they belong to oppressed caste, ठीक है। और लॉजिक जो है वो सारे रिलीजियस ग्रुप्स के लिए एक ही है। बिहार की अगर बात करते हैं तो ओबीसी में लार्जेस्ट शेयर है पॉपुलेशन का, ये आप देख ही सकते हो ना, ये आप देख ही सकते हो कि share of oppressed caste group in prison highest 2017 से कब रहा है। यहाँ S C S T OBC की बात करें तो दो लाख तिरालीस हजार के करीब है और डोमिनेंट क्लास एक लाख ग्यारह हजार के करीब है। जो प्रिविलेजेस और मेजोरिटी रिलीजियस ग्रुप्स हैं, जो इकोनॉमिकली पावरफुल सेक्शन है, they do not translate to caste groups. आप समझे कि नहीं? प्रिजन्स में बात करते हैं तो वायलेंस के भी केसेस बहुत ज्यादा, जो ऑप्रेस्ड कास्ट के ऊपर बहुत ज्यादा वायलेंस होता है। 2019 में एक पुलिस सब इंस्पेक्टर कर्नाटक में सस्पेंड हो गया था। क्यों? क्योंकि दलित इनमेट ने कंप्लेन कर दी थी कि उसको पेशाब चाटने को कहा गया था दूसरे इनमेट की पुलिस कस्टडी में। भाई दो कस्टडी होती है, जुडिशियल कस्टडी बहुत बढ़िया होती है क्योंकि आप जज के अंडर रहेंगे, पुलिस कस्टडी में इतना मारते हैं, इतना मारते हैं कि हालत खराब होती है। 2020 में दलित वुमेन जो है, she was collapsed और वो मर गई पुलिस कस्टडी में। अभी एक मूवी आई थी जय भीम करके, वो मूवी आपने देखी कि नहीं? बहुत शानदार मूवी है, देखिएगा जरूर। 2019 में आईआईटी मद्रास की स्टडी ने यह पाया है कि तमिलनाडु और केरल में जो जेल है, 87 प्रिजनर्स जो है they are from schedule caste and schedule tribes community. उनके पास कोई स्टेबल इनकम्स नहीं है, उनके पास लैंड नहीं है और कोई सपोर्टिंग चैनल नहीं है, तो बहुत मुश्किल है कि उनको बेल मिले या कोई लीगल। इसी, इसी के ऊपर ही जय भीम बनाई गई थी।
तो आपने देखा crime की बात ही नहीं है यहाँ पे, और कितने सारे फैक्टर्स हैं जो कि इसमें काम करते हैं। ये आपके जीएस पेपर टू के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये अगर ये सवाल इस तरीके के पूछे जा सकते हैं, और याद रखिएगा कि अगर आप इन पे काम करेंगे तो ये मजा आ जाएगी, आपके बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे। लेकिन मार्क्स तो ठीक है, बट आप देखिए कि कंडीशंस क्या है हमारी jail की। I hope ये लेक्चर आपको पसंद आएगा। और हमने यूपीएससी का शानदार कोर्स चलाया हुआ है, लाइव क्लासेस हैं, हिस्ट्री ऑप्शनल, पीएसआई और ऑप्शनल दोनों ही हमने आपके लिए बनाए हैं और बहुत ही क्वालिटी Courses हैं। Thank you so much.